सर का मतलब क्या होता है बेटा सर का मतलब होता है महाशय अच्छा ये क्या होता फिर ये खोपड़ी होता है हम तो खोपड़ी को पर सर बोलते हैं ना आतलब हम तुम्हारा सिर करते हैं पेटा हम सिर नी कहते हैं काहिं पढ़ते हो यह ड्यूटी हमारा इतना है ड्यूटी करने की इच्छा हो रहे है तो आर्मी में जाओ बड़े आएग्टी करने वाले बेटा सुनो तुम लोग जूने हरोज ले तुमका कुछ पता नहीं जानत डर्के भाग के होंगी हैना सर। तर्के नहीं भाग है रिटार्ड हो गए। अच्छा हमने समझ आ डर्के भागिे। बेटा डर्के भागते थे हमाई दूश्मन। हम आर्मड के ते जावाज ऑफिसर थे। क्या आतंगबदी हमाई नाम सुनके कापता रही था था और तुमको क्या लगता है आर्मी आसे ही बना जाता है बहुत महनात लगते हैं महनात अच्छा और नहीं तो का जानते हो आर्मियों का काम कितना मुश्किल भरा होता है गोली खानी परती है सिने में क्या से सिने में क्य पीट दिखाके, भागते भागता काईउंगे वैटा, बॉर्डर जानते हो जानते न, ये धरती मेरे माँ बाला न हमने 3-3 पर देखा भी है वो बॉर्डर नहीं बेटा, इंडिया पाकिस्टान वाज बॉर्डर आच्छा, वो तो नहीं देखा जानते हो एक बार हमाई पुस्टिंग हुआ लगी रात को देर बजे हम लग केन में सो रहे थे फिर अचानक कुछ आतंग बदी आके हमाई छाती में बंदुकतान दिया फिर तो पेंट गिली होगी होगी आपकी ही ने सर बेटा पेंट तो हम तुमारा गिली कर देंगे लेकिन हम तो पेंट पेंटे नहीं फिर तो और अच्छा हो गया तुम्हें मम्मी को पेंट धोना भी नहीं पड़ेगा हमाई मम्मी पेंट धोते भी नहीं फिर कौन धोता है हमाई पापा काहे तुम्हें पापा काहे धोता है मम्मी पापा को धोती है इसलिए पापा प्यान धोती है सर जी धोने से याद आया आपने किसे आतेंग बादी को धोया है का इनका धोया होगा ही ने सर हमको नहीं धोया हमने धोया उनको जंगल में मूर नाचा किसने देखा बया बेटा अगली बार सा हमाई बातों के बिछ टोका तो यही काट देंगे सर काटने से याद आया आपने किसी आतेंग बदी को चक्कू घोंकाएगा इनको घोंका होगा बड़े आई चक्कू घोंकने वाले